हेलो स्टूडेंट्स, आप में से कुछ बच्चे JEE की तैयारी कर रहे होंगे, कुछ NEET की तैयारी में लगे होंगे और कुछ MHTCET की भी तैयारी कर रहे होंगे। अब आने वाले जनवरी में या फरवरी में JEE का पहला फेज लिया जाएगा। मई में NEET और MHTCET की एग्जाम्स होती है। अब इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में IUPAC nomenclature का एक ना एक क्वेश्चन रहता ही है। आज के इस वीडियो में हम आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड के IUPAC nomenclature के बारे में बताएंगे। कुछ डिफिकल्ट और टिपिकल एग्जांपल्स को हम डिस्कस करेंगे ताकि आपके लिए ये फायदेमंद रहे। आने वाले एग्जाम में अगर क्वेश्चन आया तो आप इजीली आंसर लिख पाएंगे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं पहले एग्जांपल से। इसमें आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है C H O C H C H C double O H, here is N H two, यहाँ पे सी डबल ओ एच है। सबसे पहले देखना इस कंपाउंड में कितने फंक्शनल ग्रुप्स है, तो एक C double O H carboxylic acid, दूसरा एन एच टू अमीन्स है, तीसरा सी एच ओ अल्डिहाइड है। इस कंपाउंड में एक से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप्स है, इसलिए इसे हम कहेंगे पॉलीफंक्शनल कंपाउंड। और पॉलीफंक्शनल कंपाउंड का IUPAC नेम लिखते समय आपको एक टेबल याद करना पड़ता है। उस टेबल में different functional groups are arranged और इस टेबल में जिसका पोजीशन हायर अप रहता that is considered as principal functional group, while rest of the functional groups are considered as substituents. अब यहां तीन फंक्शनल ग्रुप कौन से है? C double O H, then N H two, C H O. इन तीन में से हायर पोजीशन किसका रहता है? C double O H. Therefore this is a principal group here and rest two are substituents. इनको हम substituents कहेंगे। बाद में हमें कार्बन चेन, पेरेंट चेन को सिलेक्ट करना है। पेरेंट चेन को सिलेक्ट करते समय it should be longest and functional group भी उसमें होना जरूरी है। तो इसको अगर हम कंसिडर करेंगे तो लॉन्गेस्ट चेन कैसे रहेगा? वन टू थ्री फोर, चार कार्बन इस प्रकार से आ रहे, वन टू थ्री फोर, चार कार्बन इस प्रकार से आ रहे हैं। चार से ज्यादा पॉसिबल नहीं, इसलिए देखो बेटा हम पेरेंट चेन को इस प्रकार से सिलेक्ट करेंगे, अल्डिहाइड ग्रुप को कंसिडर नहीं करेंगे। अब नंबरिंग करना है। नंबरिंग हम दो प्रकार से करेंगे, one two three four, one two three four. दो में से कौन सा नंबरिंग सही है? तो देखो जरा, पहले हम ऊपर वाला नंबरिंग कंसिडर करेंगे जहां सेकंड पोजीशन पे एन एच टू आ रहा, थर्ड पोजीशन पे सी एच ओ आ रहा। अब एन एच टू के लिए प्रीफिक्स आपको यूज करना है फॉर अमीनो। एन एच टू के लिए प्रीफिक्स क्या रहेगा? अमीनो। और थर्ड पोजीशन पे सी एच ओ जिसके लिए प्रीफिक्स है फॉर्माइल। कौन सा प्रीफिक्स है? फॉर्माइल। तो अब दो में से कौन सा prefix will come alphabetically first?
तो पहले आएगा अमीनो, इसलिए हमें क्या करना है, जो अल्फाबेटिकली पहले आता उसका पोजीशन कम से कम होना चाहिए। देयरफॉर कौन सा नंबरिंग सही रहेगा, upper numbering correct, lower numbering incorrect. अब यहां नाम लिखना है। IUPAC नेम लिखते समय सबसे पहले पॉलीफंक्शन सॉरी सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखना पड़ता। एन एच टू का नाम अमीनो है, उसका पोजीशन टू, इसलिए यहां रहेगा टू अमीनो। Then बेटा थर्ड कार्बन पे एक सब्स्टिट्यूएंट है जिसका प्रीफिक्स रहेगा formyl, and how many carbon atoms are here, four. Alkane याद करना पड़ेगा butane. Then C double O H का पोजीशन वन कॉमा फोर, दो बार दो इसलिए डाई रहेगा। सी डबल ओ एच के लिए suffix O I C acid. Second example C H three C H two N H C H O. सबसे पहले बताओ जरा इस कंपाउंड में कितने फंक्शनल ग्रुप्स हैं? तो देखो मैक्सिमम बच्चों का आंसर रहेगा दो। एक है एन एच जो कि सेकेंडरी अमीन है, दूसरा सी एच ओ जो कि अल्डिहाइड है। लेकिन यहाँ सिर्फ एक ही फंक्शनल ग्रुप है, कंफ्यूजन हो गया ना। अब देखो बेटा कैसे एक ही फंक्शनल ग्रुप है, तो यहाँ जो स्ट्रक्चर हो इस प्रकार से रहता है। देखिए अब ये H C O N H, अब यहाँ जो फंक्शनल ग्रुप है वो कौन सा रहेगा, सी ओ एन एच, जिसको हम अमाइड ग्रुप पढ़ते हैं। ठीक है, तो यहाँ अब नाम हम कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पे नाइट्रोजन से एक हाइड्रोजन कम हो गया एंड बदले में what is added here, ethyl group. Ethyl group nitrogen को जुड़ा है, इसलिए IUPAC में N लिखना ही पड़ेगा, N ethyl रहेगा। Then बेटा ये जो पोर्शन बचा है उसमें कितने कार्बन है, ओनली वन कार्बन। एक कार्बन अल्केन कौन है सा, methane. And C O N H के लिए सफिक्स कौन सा रहेगा, अमाइड। अमाइड का पहला लेटर ए, इसलिए यहां से हमें ए को डिलीट करना पड़ेगा। IUPAC नेम मिल गया। थर्ड एग्जाम्पल, थर्ड एग्जाम्पल में भी कितने फंक्शनल ग्रुप्स है जरा सोचो, बताओ, कोशिश करो, थोड़ा सा कठिन है। तो एक तो आपको दिख रहा सी एच ओ, दूसरा एन एच टू, तीसरा मैक्सिमम बच्चे बोलते हैं सी डबल बॉन्ड ओ, कुछ बच्चे बोलते हैं C double bond O O, ester group, ketone group और क्या क्या बताते हैं। तो यहां सिर्फ तीन ही फंक्शनल ग्रुप से, चार पांच नहीं है। कौन से, C H O, N H two and this is anhydride group.
ये एनहाइड्राइड है जो हमें याद आता ही नहीं क्योंकि इसको रेयरली यूज किया जाता है। अब देखो बेटा, वो टेबल जो आपको हमने बताया आपको अच्छे से याद करना ही है, पूरा सीक्वेंस याद होना जरूरी है। और उस सीक्वेंस को अगर आप अच्छे से याद करोगे तो देखिए आपको पता चल जाएगा एनहाइड्राइड ग्रुप का पोजीशन हायर अप है, इसलिए इसको प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप कहना, ये प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप हो गया। फिर बेटा लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करना है प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप को पकड़ के, तो हम यहां से नंबर करेंगे वन टू थ्री फोर, ये पहला हो गया जो एंटी क्लॉकवाइज है। दूसरा जो रहेगा वन टू थ्री फोर जो क्लॉकवाइज दिख रहा है, ठीक है। तो अब देखो बेटा यहां पे क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज दो में से कौन सा नंबरिंग सही रहेगा आपको सोचना है। हम पांच सेकंड देते हैं, try to recall the rules, कौन सा रहेगा क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। तो how to decide. तो देखो बेटा यहाँ दो सब्स्टिट्यूएंट्स है, एक है एन एच टू दूसरा है C H O. N H two का प्रीफिक्स अमीनो, C H O का प्रीफिक्स फॉर्माइल, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। अमीनो और फॉर्माइल दो में से पहले कौन आएगा? अमीनो, इसलिए अमीनो का पोजीशन should be lowest. अब लोएस्ट पोजीशन कौन सा रहेगा? सेकंड और थर्ड, सेकंड लोएस्ट रहेगा, इसलिए this numbering is correct, this numbering is wrong. अब नाम लिखना है, सबसे पहले अमीनो का नाम लिखेंगे बेटा, कौन से कार्बन पे जुड़ा है? सेकंड, इसलिए टू अमीनो रहेगा, then three formyl रहेगा, and how many carbons are here? चार, इसलिए बेटा अल्केन को याद करना ब्यूटेन। Then next क्या है बेटा? वन कॉमा फोर, जो ये दो फंक्शनल ग्रुप्स है, डाई दो बार है, सॉरी uh, डाई लिखने की आवश्यकता नहीं है, O I C anhydride. Fourth example, correct I U P A C name of one methoxy one ethyl two methyl propane is. अब ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले आपको क्या लिखना पड़ेगा? स्ट्रक्चर लिखना पड़ेगा। स्ट्रक्चर कैसे लिखेंगे? वर्ड रूट देखो यहाँ कौन सा है, प्रोप। प्रोप मीन्स कितने कार्बन रहेंगे? तीन। सफिक्स कौन सा है? ए एन ई, इसलिए कौन से बॉन्ड रहेंगे? Single bond. बाद में आप नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री, इस प्रकार से हमने पहले नंबरिंग कर लिया। फिर पहले कार्बन पे क्या जोड़ना है? मिथॉक्सी, इसलिए बेटा O C H three methoxy का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। दूसरे फिर से पहले पे ही इथाइल ग्रुप जोड़ा है, इसलिए यहाँ इथाइल ग्रुप का फॉर्मूला। सेकंड पे मिथाइल ग्रुप जोड़ा है, इसलिए यहाँ सेकंड रहेगा। Then आखिरी में कार्बन की वैलेंसी सेटिस्फाई करो। यहाँ कितने का बॉन्ड बनाए कार्बन ने? ओनली वन, लेकिन कार्बन की वैलेंसी कितनी है? फोर, इसलिए एक को चार करने के लिए हमें कितने हाइड्रोजन ऐड करने पड़ेंगे? तीन। यहाँ एक दो तीन है, तीन को कितना करेंगे? चार। कितने चाहिए? एक। यहाँ पे भी एक चाहिए, सेटिस्फाइड हो गया, ठीक है।
उसके बाद अब हमें नाम लिखना है और नाम लिखते समय सबसे पहले फंक्शनल ग्रुप वगैरह देखेंगे। तो फंक्शनल ग्रुप जो यहाँ दिख रहा ईथर, जिसको हम जनरली नाम लिखते समय किस प्रकार से लिखेंगे रूल बताता हूँ। सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन को सिलेक्ट करते हैं। लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करते समय देखिए अब इसको जो पुराना नंबरिंग था उसको हम कट करेंगे, यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करेंगे one two three four five. ये यहाँ से भी हम दे सकते हैं one two three four five. अब दो में से कौन सा नंबरिंग सही रहेगा, तो सबसे पहले बेटा देखो सी एस थ्री ग्रुप को, उसका नाम है methyl, then O C S three group को जिसका नाम है मिथॉक्सी। अब दो में से पहले कौन आएगा, तो यहाँ चार letter M E T H, यहाँ भी चार letter M E T H, same ही है, इसलिए दोनों का अल्फाबेटिकल ऑर्डर कैसे डिसाइड करना। नेक्स्ट लेटर को देखोगे, नेक्स्ट लेटर यहाँ ओ है, यहाँ वाई है, बोलो ए बी सी डी पहले कौन आता, ओ की वाई, ओ पहले आएगा, इसलिए इसका पोजीशन कम से कम होना चाहिए। लेकिन आप कोई भी नंबरिंग यूज करो, ओ सी एस थ्री का पोजीशन तीन तीन ही मिल रहा है, तो इसका मतलब क्या दोनों नंबरिंग सही है क्या? नहीं। अब कौन सी नंबरिंग सही रहेगी, जहां मिथाइल का पोजीशन सबसे कम रहेगा। अब सबसे कम पोजीशन मतलब कौन सा रहेगा, टू और फोर, टू, इसलिए बेटा this numbering is correct. अब नाम लिखना है, सबसे पहले आप लिखोगे मिथॉक्सी को जिसका पोजीशन है थ्री, उसके बाद रहेगा मिथाइल ग्रुप का नाम टू मिथाइल, और पांच कार्बन है अल्केन कौन सा रहेगा, पेंटेन। फिफ्थ एग्जाम्पल, अब इस प्रकार से आपको दिख रहा है, यहाँ तो कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं है, सिर्फ डबल बॉन्ड आपको दिख रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है कि कार्बन चेन को हम कैसे सेलेक्ट करेंगे। तो देखो बेटा कार्बन चेन यही रहेगा जो इस रिंग के अंदर है। तो नंबरिंग स्टार्ट करते समय one two three four five इस प्रकार से आप कर पाएंगे क्या? नहीं, ये गलत होगा। जहां से डबल बॉन्ड शुरू हो रहा वहीं से ही आपको नंबरिंग करनी है, इसीलिए one two three four five ये हो गया आपका पेरेंट चेन। तो ये रहेगा बेटा सब्स्टिट्यूएंट, ठीक है। अब सब्स्टिट्यूएंट का नाम कैसे लिखना, तो सबसे पहले उसका पोजीशन लिखना। फिर इस बेटा सब्स्टिट्यूएंट में कितने कार्बन है, दो, दो कार्बन है, तो अल्कीन कौन सा, इथीन होता है, लेकिन सब्स्टिट्यूएंट है इसलिए बेटा यहाँ से ई निकालना, वाई एल ऐड करना, फाइव इथिनील हो गया। फिर रिंग है इसलिए प्रीफिक्स यूज करते हो साइक्लो, पांच कार्बन है इसलिए रहेगा पेंट, लेकिन डबल बॉन्ड की संख्या दो है जो कि एक से ज्यादा होती है तो हम ए जोड़ते हैं। डबल बॉन्ड का पोजीशन रहेगा वन कॉमा फाइव, दो बार है di double bond E N E. Sixth example, कितने फंक्शनल ग्रुप्स है इस एग्जाम्पल में देखो जरा, बच्चे बताते हैं कैसे। देखो पहला ग्रुप सर है सी डबल बॉन्ड ओ, बराबर। दूसरा कौन सा है? O H। तीसरा कौन सा है? यहाँ O, और इस Cl को भी फंक्शनल ग्रुप बता डालते हैं। सर चार है, चार नहीं है, कितने हैं बताओ, सोचो। तो यहाँ सिर्फ दो ही फंक्शनल ग्रुप्स है, एक C double bond O O H जिसको कार्बोक्सिल ग्रुप कहना, दूसरा ईथर ग्रुप यहाँ दिख रहा है। दो में से हायर पोजीशन किसका रहता है? ऑलवेज कार्बोक्सिल, फिक्स्ड ही है, ये टेबल के टॉप में ही रहता है, इसलिए याद रखोगे ये प्रिंसिपल ग्रुप हो गया। अब हमारा रूल क्या कहता है आईयूपीएसी का कि जो प्रिंसिपल ग्रुप है वहां रहने वाले कार्बन से नंबर वन स्टार्ट करना, बराबर है। जैसे कुछ बच्चे यहाँ स्टार्ट करेंगे one two three four five six seven, गलत, ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये जो C double O H group है that is attach to ring, म्हणून आपण असं करू शकत नाही। मग नंबरिंग कुठनं स्टार्ट करायची बेटा? यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा वन, फिर इधर से क्लॉकवाइज जाएंगे कि एंटी क्लॉकवाइज आएंगे, तो बेटा आपको एंटी क्लॉकवाइज जाना पड़ेगा one two three four five six. का बरं असं? कारण इकडे डबल बॉन्ड आहे, त्याला प्रिफरन्स द्यायचा। ठीक है, आता आपण नाव लिहिणार। सबसे पहले किसका नाम लिखोगे? Cl का नाम होता है क्लोरो, और ये जो है ग्रुप बेटा कौन सा है? Bond line formula is given here, इसको हम मिथॉक्सी ग्रुप पढ़ते हैं। मिथॉक्सी और क्लोरो, पहले कौन आएगा? क्लोरो, इसलिए नाम लिखते समय six chloro then five methoxy, then ring है इसलिए cyclo. How many carbon? Six, therefore hex. Then double bond का पोजीशन रहेगा टू। डबल बॉन्ड के लिए सफिक्स बताओ, ये आपको रिकॉल करते जाना है, जब जब हम आपको पूछेंगे तब तक बताना है, ऐसे ही प्रैक्टिस होगी, सिर्फ देखने से, वीडियो देखने से प्रैक्टिस नहीं होती है। बाद में बेटा सी डबल ओ एच के लिए आप ओ आई सी एसिड यूज करोगे, गलत है। ओ आई सी एसिड प्रेफरेबली यहाँ यूज नहीं किया जाता, प्रेफरेबली आप क्या यूज करोगे देखो बेटा, तो this C double O H is attach to ring, और जब सी डबल ओ एच रिंग को जुड़ा रहता उस समय आप प्रेफरेबली यूज करोगे carboxylic acid. Seventh example, how many functional groups. फिर से वही उसी प्रकार से जाना है। सगळ्यात पहिले विचार करायचा किती फंक्शनल ग्रुप्स इथे दिसत आहे, तर याच्यामध्ये मुलांना दोन फंक्शनल ग्रुप दिसतात, कोणते? एक C double O O ester, दुसरा C double bond O ketone. चुकलं, दोन कोणते ग्रुप आहे? एक आहे एस्टर आणि दुसरा आहे ऍसिड हॅलाइड।
दोन पैकी वरती कोणता असतो? ऑलवेज एस्टर, म्हणून याला प्रिफरन्स द्यायचं. ठीक है। अब बेटा एस्टर का नाम लिखते समय याद रखना, सबसे पहले ऑक्सीजन को जुड़े हुए अल्काइल ग्रुप का नाम लिखना, जिसका नाम क्या है? इथाइल। ईटी मतलब इथाइल होता, एमई मतलब मिथाइल होता। इस प्रकार से आपको याद रखना पड़ेगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। Then यहाँ अगर नंबर वन लिखा तो ये टू रहेगा, थ्री रहेगा, फोर रहेगा। एक तो क्लॉकवाइज जाना या one two three four anti clockwise जाइए, कसंही जा सारखंच मिळणार. ठीक आहे। मग आता नाव कसं लिहायचं तो देखो बेटा, सबसे पहले इथाइल के बाद इसका पोजीशन फोर, ये है एसिड हैलाइड ग्रुप जिसका प्रीफिक्स है हैलो कार्बोनिल। आता हॅलो म्हणजे इथे काय राहणार? क्लोरो, लिहा क्लोरो। सीओ म्हणजे कार्बोनिल लिहायचं। आणि उरला काय? एवढा सबस्टन्स उरलेला आहे, पार्ट उरलेला आहे, ज्याचं नाव आहे, आठवतं का? बेंजीन को जब सी डबल ओ ग्रुप जोड़ता है क्या कहते हैं बेटा? बेंजोएट। एक एग्जाम्पल देखो, अब थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है ये। यहाँ सबसे पहले सिलेक्ट करना कि लॉन्गेस्ट चेन वाला पार्ट कौन सा रहेगा। तो यहाँ दोनों रिंग है, दो में से एक में छह कार्बन है, दूसरे में पांच है, तो जहां कार्बन की संख्या ज्यादा वहां ऑब्वियसली पेरेंट ग्रुप बनेगा। तो अब नंबरिंग कहाँ से करेंगे बेटा? तो ये फंक्शनल पे डबल बॉन्ड, इसलिए यहाँ से नंबरिंग करना one two three four five six. फिर थर्ड कार्बन को ये जो पार्ट जुड़ा है इसको हम कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट कहते हैं। जहां पे नंबरिंग करते समय यहां से स्टार्ट करना one two three four five. अब कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट का नाम कैसे लिखा जाएगा? सबसे पहले जिस कार्बन को जुड़ा उसका नंबर लिखना, उसके बाद याद रखो बेटा ऑलवेज कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट का नाम पैरेंथेसिस में लिखा जाता है, ब्रैकेट में ही लिखना। ओपन the bracket. Then बेटा यहाँ पे देखो जरा, ये आपको क्या दिख रहा है? ये पहला कार्बन, ये दूसरा कार्बन, दूसरे कार्बन को क्या जुड़ा है? बी आर। बी आर के लिए प्रीफिक्स बताओ, ब्रोमो। उसके बाद बेटा ये रिंग है इसलिए साइक्लो, पांच कार्बन है पेंटेन, ऐसे होना चाहिए था, बट this is substituent, इसलिए यहाँ से ई निकालना, वाई एल ऐड करना, ऑलवेज क्लोज the bracket. उसके बाद बेटा इस पोर्शन की तरफ हम बढ़ते हैं, यहाँ कोई सब्स्टिट्यूएंट है क्या? है ना, कौन सा? मिथाइल। कहाँ? सिक्स कार्बन पे, लिखो ना सिक्स मिथाइल लिखा। उसके बाद बेटा रिंग है इसलिए साइक्लो रहेगा, then छह कार्बन इसलिए हेक्स रहेगा, डबल बॉन्ड का पोजीशन वन, डबल बॉन्ड के लिए सफिक्स ई एन ई।
नाइन्थ, नाइन्थ में लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करेंगे, one two three four five six seven. Numbering हम दो प्रकार से करेंगे, one two three four five six seven. कौन सा सही है कि दोनों सही है? दोनों सही नहीं रहेंगे। कैसे, क्यों? तो बेटा डबल और ट्रिपल बॉन्ड का पोजीशन बिल्कुल सेम दिख रहा, double bond first, triple bond first. जब डबल और ट्रिपल बॉन्ड का पोजीशन सेम रहता ना, उस समय आप क्या करोगे, प्रेफरेंस ट्रिपल बॉन्ड को नहीं दोगे, डबल बॉन्ड को देना है। इसलिए बेटा ये वाला नंबरिंग सही रहेगा, ये गलत। ठीक है, अब नाम लिखना है, पहले किसका नाम लिखोगे, क्लोरीन का या ब्रोमीन का? Which comes alphabetically first, A B C D. Bromo, उसका पोजीशन ऊपर से कितना रहेगा, five. Bromo, then four, C L के लिए क्लोरो, बराबर है। उसके बाद बेटा सात कार्बन है, इसलिए वर्ड रूट हेप्ट और सेप्ट कोई भी आप यूज कर सकते हो। उसके बाद पहले किसको लिखना, डबल बॉन्ड का सफिक्स ई एन ई, जिसका position one E N E, और ट्रिपल बॉन्ड का रहेगा सिक्स वाई एन ई। बेटा ई एन ई और वाई एन ई में पहले ई एन ई को ही लिखना पड़ेगा, लेकिन यहाँ वाई एन ई का पहला लेटर वाई है, इसलिए यहाँ से ई डिलीट करना पड़ेगा। ये है सही I U P A C name. Then example number T, last example हम देखेंगे। अब इस एग्जाम्पल में आपको क्या करना है, देखिए वो स्ट्रक्चर तो बहुत बड़ा दिख रहा है, डर जाओगे डेफिनेटली। अरे बाप रे, इसका I U P A C name कैसे लिखना, नहीं लिखना है, हम नहीं लिखेंगे। हमें क्या करना है फिर, यहाँ फंक्शनल ग्रुप कितने हैं, ऐसे भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। How many functional groups are present in the given organic compound. अब देखो जरा कैसे आंसर निकालना, एक एक ग्रुप को स्पेसिफाई करते जाना। सबसे पहले यहाँ आपको ये जो ग्रुप दिख रहा है उसको कौन सा ग्रुप कहोगे, कार्बोक्सिलिक एसिड। क्योंकि ग्रुप पहचानते समय थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। C double bond O H ऐसे लिखा, कार्बोक्सिलिक एसिड फिक्स्ड है। बेटा ये जो ग्रुप है वो कौन सा रहेगा, तो ये रहेगा C double bond O O, ये एस्टर ग्रुप है लेकिन रिंग में है, इसलिए इसको कहना साइक्लिक एस्टर। Then ये कौन सा ग्रुप है, बच्चे फटाक से answer they, sir this is an alcohol group.
सही नहीं है। क्यों? क्योंकि this O H is attached to benzene ring, और जब O H benzene को जुड़ा रहता क्या कहना? फिनॉल। ये कौन सा ग्रुप है? फटाक से आंसर सर कीटोन, बहुत आसान है। गलत, यहाँ H जुड़ा रहता, कौन सा ग्रुप है? अल्डिहाइड। ये कौन सा ग्रुप है? तो यहाँ बेटा सी एच थ्री रहता, इसलिए इस ग्रुप को आप कहोगे कीटोन। हा कोणता ग्रुप आहे? इथे कन्फ्युजन होणार। बघा हे हेक्सागॉन तुम्हाला दिसत आहे, त्याला आपण बेंझिनच म्हणतो। सर बेंझिन है, बेंझिन को है जुड़ा फिनॉल, और क्या रह सकता? गलत, अल्कोहल, क्योंकि ये बेंजीन नहीं है। ये बेटा क्या रहेगा? C double bond O N H, C double bond O N H, इसको कहना सेकेंडरी अमाइड, और C O N H two को कहना प्राइमरी अमाइड। कितने फंक्शनल ग्रुप्स हुए देखो, one two three four five six seven eight, answer eight रहेगा। ऐसा क्वेश्चन हो सकता है जे डबल ई में इंटीजर टाइप में भी पूछा जाए। तो आज का वीडियो हम यही ख़त्म करते हैं। आशा करता हूँ आपको पसंद आएगा। पसंद आता है तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, otherwise not necessary. Thank you.